सो गाइस इस रेसिपी के लिए आपको चाहिए पीनट 200 ग्राम तक। इसको अच्छी तरह से आपने हीट हीट कर लेना है। रोस्ट ये पीनट है तो अच्छी तरह से इसको पहले हीट कर लेना। फिर आपको चाहिए बादाम 100 ग्राम तक बादाम। आप चाहे तो ज़्यादा भी बादाम ऐड कर सकते हैं, तो मैंने यहाँ पे 100 ग्राम तक यूज़ की है। और थोड़ा सा चाहिए आपको गुड़। गुड़ गाइस, गुड़ अगर आपके पास नहीं है तो आप हनी ऐड कर सकते हैं 100 ग्राम तक। और कोकोनट आपको चाहिए, थोड़ा सा कोकोनट भी आप इसके अंदर ज़रूर ऐड कीजिए। और गाइस आपको तिल चाहिए 50 ग्राम तक, आप थोड़ा ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं। सो गाइस सबसे पहले पीनट को हम मिक्सर में अच्छी तरह से ग्राइंड कर लेंगे। तो इसका मिक्सर आपने अच्छी तरह से बना लेना है सारा। तो सभी चीज़ों का मिक्सर बना लेना है आपने, सभी बादाम बदूम जितने भी आपके पास। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे गाइस, एक पैन में हम हीट करेंगे देसी घी। देसी घी आपने यूज़ करना है, आपके पास देसी घी नहीं है तो कोई बात नहीं, आप बटर या फिर आप वेजिटेबल ऑयल भी यूज़ करते हैं। उसके बाद हम अब इसके अंदर गुड़ ऐड करेंगे और गुड़ को अच्छी तरह से आपने मेल्ट कर लेना है। सो गाइज़ अगर आप गुड़ नहीं यूज़ करना चाहते तो आप हनी ऐड कर सकते हैं, बट हाँ वहाँ पे आपको हीट करने की ज़रूरत नहीं है इसको। आप डायरेक्ट मिक्सचर के अंदर हनी ऐड कर सकते हैं। सो गाइज़ यहाँ पे मैंने गुड़ यूज़ किया और बाकी का जितना भी हमारा मिक्सर था वो मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया है। तो अच्छी तरह से आपने सबको मिक्स कर देना है। मिक्सर को आपको गुड़ के अंदर सभी चीज़ें अच्छी तरह से मिक्स कर दें। और गाइज उसके बाद आपने क्या करना है, जब आपका सब मिक्स हो जाए तो इस तरह से अपने छोटे छोटे लड्डू बना लेने अपनी सर्विंग के हिसाब से, ज़्यादा बड़ा ना बनाएं और छोटे छोटे जितने बनाएंगे आपकी ज़्यादा क्वांटिटी रहेगी। और गाइज इसको आपने यूज़ करना है ब्रेकफास्ट में या इवनिंग में, लंच में भी आप ऐड कर सकते हैं विद मिल्क। तो मिल्क आपने ज़रूर ऐड करना है अगर आप वेट गेन करना चाहते हो। और गाइज अगर आपको डायबिटीज़ है तो आप इसको मत यूज़ करें।